लोकसभा चुनाव खत्म हो चुका है और चुनाव के परिणाम में जदयू ने जिस तरीके से प्रदर्शन किया है, एक बार फिर से अब चिंता इंडिया अलायंस को सताने लगी है bihar vidhan sabha चुनाव को लेकर। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद अब तमाम राजनीतिक पार्टियां bihar vidhan sabha चुनाव को लेकर अड़ गई है। एक तरफ जहां आपको बताते चलें कि 2025 में bihar vidhan sabha का चुनाव होने वाला है, bihar में NDA की सरकार है और अगेंस्ट में इंडिया अलायंस खड़ी है। अब एक सर्वे में साफ-साफ देखने को मिल रहा है कि bihar vidhan sabha चुनाव में जिस तरीके से NDA के प्रदर्शन होने वाले हैं, इससे कहीं ना कहीं इंडिया अलायंस को जो है वो मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि 2024 लोकसभा चुनाव में जदयू के प्रदर्शन के बाद अब राजद की जो है वो टेंशन बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात bihar के cm nitish kumar की करें तो nitish kumar लगातार रोजगार के मुद्दे को बेहद आगे चढ़कर जो है वो दिखा रहे हैं। nitish kumar लगातार रोजगार के मुद्दे को लेकर आम जनता के बीच जा रहे हैं। बेरोजगार युवाओं को मुख्यमंत्री nitish kumar के तरफ से रोजगार दिया भी जा रहा है। ऐसे में कहीं ना कहीं tejashwi yadav के लिए bihar vidhan sabha का चुनाव जो है बेहद ही मुश्किल होने वाला है। लोकसभा चुनाव 2024 में भले ही इंडिया गठबंधन यानी महागठबंधन की सीटों और वोट प्रतिशत में बढ़ोतरी हुई हो, मगर विधानसभावार प्रदर्शन में NDA ने उसे पीछे छोड़ दिया है। लोकसभा चुनाव में पड़े मतों के विधानसभावार विश्लेषण ने स्पष्ट किया है कि NDA को 173 विधानसभा क्षेत्रों में बढ़त मिल सकती है। दूसरी तरफ महागठबंधन ने 63 विधानसभा क्षेत्रों में बढ़त बनाई है। यहां तक कि bihar में 40 में से 14 लोकसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां आरजेडी, कांग्रेस और लेफ्ट का स्कोर जीरो रहा है। यानी इन लोकसभा भी एक भी विधानसभा सीट पर इंडिया गठबंधन बढ़त नहीं बना पाएगा। 2020 के bihar vidhan sabha चुनाव में NDA को 125 सीटें मिली थी, जबकि महागठबंधन को 110 सीटें मिलती थी। अगर ये दीगर विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के मुद्दे अलग-अलग होते हैं तो लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव के संकेत बताते हैं कि महागठबंधन को अगले विधानसभा चुनाव में कड़ी मेहनत और सकारात्मक कोशिश करनी होगी, क्योंकि विधानसभा चुनाव के मुकाबले NDA के 48 अधिक सीटों पर बढ़त हासिल की है। हाल के चुनाव परिणाम पर नजर डालें तो लगभग दो तिहाई विधानसभा क्षेत्रों में NDA को बढ़त मिली है। 5 क्षेत्रों में निर्दलीय तो 2 पर एआईएमआईएम के उम्मीदवार आगे रहे हैं। वहीं दूसरी ओर शाहबाद और मगध के 11 लोकसभा क्षेत्रों के 68 सीटों पर 26 पर NDA तो 42 पर महागठबंधन के उम्मीदवार अपने प्रतिद्वंदी पर भारी पड़े हैं। कोसी और सीमांचल में आने वाले 5 लोकसभा क्षेत्रों में 42 विधानसभा क्षेत्रों से 27 पर NDA तो 9 पर इंडिया के प्रत्याशियों ने बढ़त बनाई है। वहीं 4 पर एआईएमआईएम और 2 अन्य पार्टी जो है निर्दलीय आगे रहे हैं।
इसी तरह पूर्वी bihar के तहत आने वाले पांच लोकसभा क्षेत्रों की इकतीस विधानसभा सीटों पर सत्ताईस पर एनडीए तो चार पर महागठबंधन आगे रहा है। चंपारण इलाके की तीन लोकसभा क्षेत्रों में अठारह सीटों पर सत्रह पर एनडीए तो एक पर महागठबंधन ने बढ़त। मिथिलांचल के पांच लोकसभा क्षेत्रों में तीस सीटों में से अट्ठाईस पर एनडीए तो दो पर महागठबंधन के उम्मीदवार प्रतिद्वंदी पर भारी पड़े हैं। वहीं तिरहुत और सारण के लोकसभा के नौ क्षेत्रों में चौरानवे चौवन सीटों पर अड़तालीस पर एनडीए, पांच पर महागठबंधन और एक पर निर्दलीय आगे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि bihar vidhan sabha चुनाव को लेकर अभी से ही जो सर्वे है वो चालू हो चुका है। एक तरफ जहां कहीं ना कहीं एनडीए अलायंस जो है वो बढ़त बनाती हुई नजर आ रही है, इंडिया अलायंस को bihar vidhan sabha चुनाव के लिए बेहद ही कड़ी मेहनत करनी होगी, क्योंकि मुद्दा जो है वो बेहद ही क्लियर है। मुद्दा विकास का है, मुद्दा रोजगार का है। तो अगर tejashwi yadav इस मुद्दे को लेकर आगे बढ़ते हैं तो उन्हें बेहद ही पॉजिटिव तरीके से इस मुद्दे को लेकर आगे बढ़ना होगा। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।